नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल ab classes में आपका स्वागत है। आज का सब्जेक्ट है हाइड्रोलिक मशीन, जिसके अंदर आज मैं समझाने वाला हूं centrifugal pump एंड कैविटेशन से रिलेटेड लगभग 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। आज के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। ये सभी क्वेश्चन पिछले किसी ना किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यदि आप इन सभी क्वेश्चन को समझना चाहते हैं तो वीडियो पूरा देखें, जो भी मैं समझा रहा हूं उसको ध्यान से सुनें। अब चलते हैं आज के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, जिसमें पहले क्वेश्चन को मैं समझाता हूं। क्वेश्चन के अंदर लिखा हुआ है centrifugal pump is based on the principle. जो centrifugal pump होता है वह किस प्रिंसिपल पर बेस्ड होता है? तो यह होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के प्रिंसिपल पर, मतलब हमारा ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है which of the following is not a component of a centrifugal pump. जो centrifugal pump होता है हमें बताना है कि उसका कौन सा कंपोनेंट इन चारों में से नहीं है। तो जो हमारा गाइड वेन है, केसिंग है, रोटेटिंग इंपेलर है, ये तीनों ही centrifugal pump के कंपोनेंट होते हैं, लेकिन ड्राफ्ट ट्यूब centrifugal pump का कंपोनेंट नहीं होता है। तो हमारा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है in centrifugal pumps the liquid enters the pump. जो centrifugal pump होता है उसके अंदर जो भी हमारा फ्लूइड होता है वह कहां से इंटर करता है या फिर कहां से प्रवेश करता है। तो हमारा जो centrifugal pump है उसके अंदर जो हमारा लिक्विड होता है वह इंटर करता है एट द सेंटर से। तो हमारा कौन सा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस तरह हमने इन तीनों क्वेश्चन के आंसर आपको बता दिए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है discharge of a centrifugal pump. जो centrifugal pump है उसका डिस्चार्ज का जो फॉर्मूला होता है उसके अकॉर्डिंग ये है क्या रिलेशन रखता है। यह होता है discharge directly proportional to the speed of its impeller. जो इम्पेलर की स्पीड है उसके डायरेक्ट कैसा होता है, प्रोपोर्शनल होता है। तो हमारा कौन सा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है which of the following types of impeller is used for centrifugal pumps dealing with water containing sludge and sewage. जो भी हमारा सीवेज और कीचड़ का जो वाटर होता है उसमें हम जो centrifugal pump यूज करते हैं उसके अंदर हम किस टाइप के इंपेलर्स का यूज करते हैं। इसके अंदर हम करते हैं इंपेलर का यूज ओपन टाइप के इंपेलर का यूज। तो हमारा कौन सा बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इन दोनों क्वेश्चन के आंसर मैंने बता दिए हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है a centrifugal pump used for pumping liquid containing suspended solid such as sewage और पल्प फ्रॉम। जो अभी इससे पहले मैंने क्वेश्चन बताया था उसी टाइप का एक क्वेश्चन है कि हमारा जो centrifugal pump यूज करते हैं, जो भी हमारा सस्पेंडेड, जो भी हमारा कचरा वगैरह होता है सीवेज में, हम पल्प वगैरह को यूज, उसको निकालने के लिए जो हम centrifugal pump यूज करते हैं उसके अंदर हम किस टाइप के इंपेलर का यूज करते हैं। तो जस्ट मैंने ऊपर बता चुका हूँ किस टाइप के ओपन टाइप के इंपेलर का यूज करते हैं, तो बी वाला ऑप्शन इसका भी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है the function of a casing in a centrifugal pump. Centrifugal pump के अंदर केसिंग का क्या फंक्शन होता है? तो इसका फंक्शन होता है प्रेशर को इंक्रीज करना, तो हमारा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है which one of the following pump is not a positive displacement pump. इन चारों में से हम बताना कि कौन सा पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप नहीं है। तो हमारा कौन सा centrifugal pump positive displacement pump नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा backward curve vanes are use. जो बैकवर्ड कर्व वेन्स हैं वह यूज की जाती है किसके अंदर? यह यूज की जाती है centrifugal pump के अंदर। हमारा बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है in mixed flow centrifugal pump. Mixed flow centrifugal pump में क्या होता है? तो ये होता है flow through the impeller is a combination of radial and axial flow. दोनों ही का क्या होता है? कॉम्बिनेशन होता है। हमारा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा a turbine pump is basically a centrifugal pump. जो टरबाइन पंप है वह बेसिकली कैसा होता है? Centrifugal pump होता है, लेकिन उसके अंदर क्या जुड़ा रहता है? तो उसमें जुड़ा रहता है वेन डिफ्यूजन केसिंग। किसके साथ जुड़ा रहता है? वेन डिफ्यूजन केसिंग। हमारा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इन दोनों क्वेश्चन के भी आंसर मैंने बता दिए हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है why is multi staging in centrifugal pumps use. जो centrifugal pump है उसमें मल्टी स्टेजिंग यूज क्यों किया जाता है? तो ये किया जाता है हाई हेड के लिए। किसके लिए? हाई हेड के लिए। बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है while starting the centrifugal pump, centrifugal pump starting के समय क्या होता है? तो ये होता है कि delivery vane is kept close. जो हमारी डिलीवरी वैन है उसको कैसे रखा जाता है? क्लोज रखा जाता है। इन दोनों क्वेश्चन के आंसर भी मैंने बता दिए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ head developed by the centrifugal pump is. जो centrifugal pump के अंदर जो हेड डेवलप करते हैं वह किसके बराबर होता है? तो यह होता है proportional to the to diameter and speed of impeller. हमारा कौन सा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा in the centrifugal pump, centrifugal pump के अंदर मैक्सिमम एफिशिएंसी जो ऑब्टेन when the blade, जो मैक्सिमम एफिशिएंसी ऑब्टेन करते हैं ब्लेड को कैसा किया जाता है? बेंड बैकवर्ड, मतलब पीछे की ओर जब झुकाया जाता है। तो हमारा कौन सा ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है head developed by centrifugal pump depends upon. जो centrifugal pump के अंदर हेड डेवलप होता हुआ है किस पर डिपेंड करता है? वह करता है इंपेलर के डायमीटर और स्पीड पर, मतलब दोनों पर, डायमीटर और स्पीड इंपेलर की। हमारा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा in a centrifugal pump casing the flow of water leaving the impeller. जो हमारा वाटर को लीव करता है इंपेलर, उस टाइम उसका जो फ्लो होता है वह किस प्रकार का होता है? तो वह होता है फ्री वर्टेक्स मोशन। क्या होता है? फ्री वर्टेक्स मोशन। सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा था action of a centrifugal pump is as that of a, जो हमारे centrifugal pump का एक्शन होता है वह किस टाइप का होता है? तो यह होता है रिवर्स रिएक्शन टरबाइन। कौन सा होता है? रिवर्स रिएक्शन टरबाइन हमारा कौन सा, ये हमारा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है high lift centrifugal pumps are those with head. जो हाई लिफ्ट centrifugal pump होता है उसके अंदर हेड की क्या मतलब डायमेंशन होती है? तो यह होती है ग्रेटर देन 40 मीटर। हमारा बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है power required to drive centrifugal pump is proportional to. जो centrifugal pump के लिए पावर की रिक्वायरमेंट की जरूरत होती है वह किसके प्रोपोर्शनल होती है? तो यह होती है एन की पावर 3 के प्रोपोर्शनल। सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा था delivery vane while starting centrifugal pump. Centrifugal pump के स्टार्टिंग के समय जो डिलीवरी वैन वॉल्व होता है उसकी क्या कंडीशन होती है? तो वह होते हैं फुली क्लोज, मतलब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इन तीनों क्वेश्चन की भी आंसर मैंने बता दिए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है centrifugal pump operating in series will result. जब centrifugal pump को सीरीज में ऑपरेट किया जाता है तो क्या रिजल्ट प्राप्त होता है? तो यहाँ पर हमें हायर हेड हेड प्राप्त होता है। तो हमारा कौन सा बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ when the speed of centrifugal pump is doubled. यदि centrifugal pump की स्पीड को डबल कर दिया जाता है the power required to drive the pump, तो हमें पंप को ड्राइव करने के लिए कितनी पावर को रिक्वायरमेंट पड़ेगी? तो इसको पड़ेगी इंक्रीज 8 टाइम्स, मतलब 8 टाइम्स नॉर्मल पावर उससे 8 टाइम्स हमें इंक्रीज करना पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा where is the regulating valve providing in a centrifugal pump. जो हमारा रेगुलेटिंग, रेगुलेटिंग वाल्व है उसको centrifugal pump में कहां पर प्रोवाइड किया जाता है? तो इसको प्रोवाइड किया जाता है सक्शन पाइप में। कौन सा हमारा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है in a centrifugal pump, centrifugal pump में the flow enters the chamber along the axis. Chamber के अंदर से फ्लो इंटर हो रहा है और किसके अलोंग? एक्सिस के along of the chamber and is discharge. तो डिस्चार्ज कैसा होगा? तो यह होगा रेडियली। कैसा होगा? रेडियली। हमारा ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है low specific speed of a pump implies that, यदि किसी पंप की स्पेसिफिक स्पीड कैसी है, लो है, तो वह हम उसको किस प्रकार का पंप मानते हैं? तो वह होता है centrifugal pump, जिसकी स्पेसिफिक स्पीड कैसी होती है, लो होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है in a centrifugal pump the liquid enters, तो यह कहां से, सेंटर से एंटर करता है, हमारा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इन क्वेश्चनों के आंसर मैंने बता दिए हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है casting of a centrifugal pump is design to minimise, जो हमारी centrifugal pump की कास्टिंग की जाती है वह किसको मिनिमाइज करने के लिए डिजाइन की जाती है? तो वह होता है loss of kinetic energy, kinetic energy का लॉस होता है उसको डिजाइन करने के लिए कास्टिंग की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा centrifugal pumps dealing with the muds have a impeller of the type, तो यह इस, यह किस मतलब क्वेश्चन पूछा जा रहा है, centrifugal pump है जो भी हमारे मड्स वगैरह है कीचड़ में जो यूज किया जाता है वहां पर हमें किस प्रकार के इंपेलर का यूज करते हैं, तो वह करते हैं ओपन टाइप के। कई क्वेश्चन रिपीट आपको दिख रहे होंगे, लेकिन क्वेश्चन का पूछने का तरीका अलग है, क्योंकि ये मैंने पिछले कुछ एग्जामों से उठाया है कि किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है। जिस तरह देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा in general the vanes of a centrifugal pumps, जो हमारी centrifugal pump है उसकी बेंस जनरल किस प्रकार की होती है, तो यह होती है कर्व टाइप की, कैसी, कर्व बैकवर्ड। कौन सा हमारा बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसको मैं हाईलाइट कर देता हूं। इस तरह आपको इन तीनों क्वेश्चन के भी आंसर मिल चुके होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है open type impeller centrifugal pump is use, जो open type impeller centrifugal pump होते हैं वह कहां पर यूज किए जाते हैं, तो ये होता है mixture of water, sand, pebbles and clay. हमारा कौन सा बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है the vanes of centrifugal pumps moves due to, जो हमारी वेंस होती है centrifugal pumps की वह मूव करती है किसके कारण, यह करती हैं power supply by the prime mover, जो प्राइम मूवर से पावर सप्लाई की जाती है उसके कारण। इस तरह डी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है centrifugal pumps are used to transport fluid via converging conversion of, जो भी हमारा centrifugal pump है उसका यूज किया जाता है फ्लूइड को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, और वहां पर जो कन्वर्जन होता है to the hydraulic dynamics energy of the fluid flow, वह होती है रोटेट रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी में। किसमें कन्वर्ट होती है, रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। हमारा सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा था multi stage centrifugal pumps are use, जब हम मल्टी स्टेज centrifugal pump का यूज करते हैं तो वहां पर हमें क्या मिलता है, तो वहां पर मिलता हमें हाई हेड, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा in a centrifugal pumps when delivery valve is fully closed, जो हमारा centrifugal pump है यदि डिलीवरी वॉल्व को हम फुली क्लोज कर दें तो the pressure of the fluid inside the pump, जो पंप के अंदर जो प्रेशर, जो हमारा प्रेशर होगा फ्लूइड का वह क्या हुआ, तो वह कैसा हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, मतलब बढ़ जाता है। हमारा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इन तीनों क्वेश्चन के भी आंसर मैं दे चुका हूं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है centrifugal pump will starts delivery water only when the pressure rise in the impeller is equal और अधिक हो। क्वेश्चन के अंदर पूछा जा रहा है centrifugal pump है जो वाटर डिलीवर जब स्टार्ट होता है या तभी स्टार्ट होता है जब प्रेशर राइज हो किसके अंदर, इंपेलर के अंदर या फिर इक्वल हो, ग्रेटर देन या इक्वल हो। तो ऐसा किसकी वजह से होता है? ये होता है मैनोमीटर हेड के अंदर होता है। क्या होता है? मैनोमीटर हेड। तो हमारा बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है specific speed N centrifugal is given by N. हमारा जो बोला है स्पेसिफिक स्पीड जो हमारी गिवन होती है centrifugal pump की, यदि एन इस पे जो हमारा स्पीड ऑफ पंप हो, क्यू डिस्चार्ज हो, एच एम मैनोमीटर हेड हो, तो हमारी किस फॉर्मूले के द्वारा शो की जाती है? तो यह की जाती है N S equal to N root के अंदर क्यू अपॉन एच एम की पावर थ्री बाय फोर। याद रखें सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है the causes of cavitation are. अब कैविटेशन से रिलेटेड क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं। क्वेश्चन के अंदर पूछा जा रहा है जो कैविटेशन के कॉजेज किसके कारण होते हैं, तो होते हैं high suction lift and high pump speed के कारण। तो हमारा कौन सा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है cavitation in a centrifugal pump is caused. जो हमारा centrifugal pump होता है उसके, उसके अंदर कैविटेशन किसके कारण होती है? तो ये होती है लो प्रेशर के कारण। कौन सा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है in centrifugal pumps cavitation is reduce. Centrifugal के पंप के अंदर कैविटेशन को रिड्यूस कैसे किया जा सकता है? तो ये किया जा सकता है reduce the suction head, suction head को रिड्यूस करके। हमारा बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है which of the following serious problems arises from cavitation. Cavitation के कारण कौन-कौन सी प्रॉब्लम हो सकती हैं जो सीरियस होती हैं centrifugal pump के लिए या किसी भी पंप के लिए। तो ये डैमेज द ब्लेड सरफेस, जो सरफेस जो ब्लेड की सरफेस है वह डैमेज हो सकती है, इफिशियंसी कम हो सकती है, नॉइज एंड वाइब्रेशन की समस्या हो सकती है। तो तीनों प्रकार की समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं। तो इस तरह हमारा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है कैविटेशन रिजल्ट्स ड्यू टू, जो कैविटेशन का रिजल्ट है वह किसके कारण सबसे अधिक होता है? तो वह होता है प्रेशर चेंज होने के कारण। तो हमारा कौन सा बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कैविटेशन डिपेंड्स अपॉन, कैविटेशन किस पर डिपेंड करती है? तो ये होता है vapour pressure which is function of temperature, या फिर एब्सोल्यूट प्रेशर और barometric pressure, suction pressure which is height of the runner, मतलब तीनों पर ही डिपेंड रहती है। तो हमारा कौन सा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ द एबव। इस तरह इन तीनों क्वेश्चन की भी आंसर मैंने बता दिए। अब चलते हैं और भी क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कैविटेशन विल बिगिन, कैविटेशन कब स्टार्ट होती थी? होती है pressure at any location reaches pressure equal to the saturation vapour pressure. जो सैचुरेशन वेपर प्रेशर उसके इक्वल पहुंचता है तो हमारी कैविटेशन की प्रोसेस जो हमारी प्रॉब्लम है वह उत्पन्न होने लगती है। तो हमारा ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है to avoid cavitation in centrifugal pumps, centrifugal pump की कैविटेशन को कैसे अवॉइड किया जा सकता है? तो वह कैसे किया जा सकता है? Suction pressure should be high, suction pressure को हाई करके हमारा ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो ये, ये हमारे कुछ क्वेश्चन थे centrifugal pump और कैविटेशन से रिलेटेड। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता तो लाइक जरूर करें। जैसा मैं पहले भी बता चुका हूं, आप थ्योरी पढ़ चुके हैं, सिर्फ हम एक रिवीजन करवाते हैं जिससे आपके ज्यादा से ज्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कवर हो सकें और आपको एक आइडिया लग सके कि किस तरह के पहले किसी ना किसी एग्जाम में जो हमारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वह पूछे जा चुके हैं और इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Thank you friends.